गर्मी को मात देना है ना तो ये वाली जूस आप भी पियो और सारे बच्चों को भी पिलाओ। हम लोग गए थे बाहर घूमने के लिए और यहाँ पे ना सारे के सारे बच्चे इतने ज़्यादा गर्मी से परेशान थे और बोल रहे थे कि कुछ पिलाओ कुछ पिलाओ। अब आप लोगों को पता है गाँव में सबसे ज़्यादा इस सीज़न में क्या मिलता है। आप लोगों के यहाँ पे क्या मिलता है ज़रूर बताना। हमारे यहाँ पे फ़ेमस आमरस है तो कि हर जगह पे, हर नुक्कड़ गली में आपको मिल जाएगा आमरस। तो यहाँ पे भैया ने आमरस बनाना स्टार्ट कर दिया था। बहुत सारे बर्फ़ को लेके उसको मशीन में डाल के छोटा छोटा बारीक कर दिया पूरा का पूरा। देख रहे हो इनके पास हर एक चीज की मशीन है और काफी अच्छा आमरस बनता है। वैसे ही आमरस का दाम सुनोगे ना आप लोग भी शॉक्ड हो जाओगे। यहाँ पे साइड में कुछ खराब आम रखे हुए थे, वो शायद नहीं लिया है, भैया ने लिया एकदम फ्रेश फ्रेश आम जो कि अभी भी काट के रखा हुआ था और बहुत सारे बर्फ डाल दिए बर्फ के डब्बे में। ये देख रहे हो इतने ज्यादा ताजे आम लग रहे हैं, सारा ले लिया है मिक्सर के जार में और फिर ले लिया बहुत सारा बर्फ। भाई साहब एक दो तीन हाथ भर के अब बर्फ ले लिया है। फिर इन्होंने डाल लिया है शुगर सिरप, इसमें लगता है कलर भी ऐड किया है। आप लोग के यहाँ पे बताओ कहाँ पे सबसे बेस्ट आमरस मिलता है, हम जरूर आएंगे पीने के लिए। अब आमरस में पड़ेगा यहाँ पे दूध, तो भैया ने ना दूध डाल दिया इसमें बहुत सारा। देख रहे हो कितना सारा दूध डाला है इस जार में और इसके बाद इसको पीस देंगे। अरे यार ये क्या हो गया, इनका तो छोटू सा जनरेटर है वो काम ही नहीं कर रहा। अब जनरेटर काम नहीं कर रहा है तो मिक्सर भी काम नहीं करेगा। बहुत ज्यादा ट्राई करने के बाद मुझे लगा आज तो आमरस नसीब में ही नहीं है, लेकिन कोई बात नहीं, भैया के पास सारा जुगाड़ है। उन्होंने कैसे कैसे करके ना हमारा आमरस तो रेडी कर ही दिया। इतनी खुशी आज से पहले कभी नहीं हुई, क्योंकि इतनी ज्यादा गर्मी है ना कि क्या बताओ। बस गर्मी को ना ये आमरस जो है ना वही मात दे सकता है। इतने मस्त मस्त बढ़िया बढ़िया फ्रेश आम रखे थे भैया ने और इस आम को खा के ना मजा ही आ जाता है। गर्मियों में आम का सीजन है और आमरस पीने का ना मजा ही कुछ अलग है। देख रहे हो क्या बढ़िया आमरस बन के हो गया हमारा रेडी। फिर भैया ने ना छह छोटे छोटे कप ले लिए और सब सब कप में ना डाल दिया बढ़िया सा हमारा आमरस और पूरा उसको है ना अच्छे से ट्रे पे एकदम रेडी कर दिया। अब एक और चीज़ बाकी है, चेरी ऑन the cake बोल सकते हो। तो इतना सारा है ना इन्होंने टूटी फूटी डाल दिया है ऊपर और देख रहे हो क्या बढ़िया प्लेटिंग करके हम लोगों को दे दिया। फिर आ गया ये आमरस पूरा हमारे पास और इतना खुशी हो रहा था ना इसको देखकर, क्योंकि ना इतनी ज़्यादा गर्मी पड़ रही है हमारे यहाँ पे। आपके यहाँ पे गर्मी ने क्या हाल किया आपका ज़रूर बताना और गर्मी को आपके यहाँ पे कौन सी चीज़ मात देती है वही बताना। अब मैं बता देती हूँ कि ये जो आमरस है ना, एक कप जो है वो सिर्फ और सिर्फ दस रुपए का है। और ये इतना आसान है ना बनाने के लिए कि आप लोग भी आसानी से अपने घर पे बना सकते हो। सिर्फ और सिर्फ तीन चार इंग्रेडिएंट्स लेने हैं आपको और मस्त बढ़िया सा आमरस घर पे ही रेडी हो जाएगा। ठंडा ठंडा करके पी लो। हम लोग ने तो सबने पी लिया और अब वेट कर रहे थे ऑटो का। ऑटो मिलनी इतनी मुश्किल है और गर्मी में ना ज़रा भी धूप लग जाए ना तो सर पकड़ लेता है। फाइनली ऑटो मिली, सब ऑटो में बैठ गए हम लोग। और यहाँ पे देख रहे हो सोनू का जो है ना वो आमरस अभी तक खत्म ही नहीं हुआ। इसको आमरस है ना बहुत ज़्यादा पसंद है। चलो आप लोगों को क्या क्या पसंद है ज़रूर बताना। मिलती हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।